हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel YCP English Mantra में। गाइस, कभी-कभी हमें अपने डे टू डे लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलने होते हैं, जैसे तुम मेरी ज़रूरत बन गई हो, मोबाइल आजकल हमारी ज़रूरत बन गई है, पढ़ाई हमारी ज़रूरत बन गई है। तो जब कभी बोलने होते हैं आपको ऐसे सेंटेंसेस, तो ऐसे सेंटेंस को बनाने का स्ट्रक्चर है। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद हैज या हैव आएगा, इसके बाद लिखेंगे बिकम, इसके बाद पजेसिव एडजेक्टिव आएगा या फिर नाउन आएगा, इसके बाद लिखा जाएगा नीड या नेसेसिटी। गाइस, दोनों में से जो बेटर लगे आप उसका यूज कर सकते हैं, चाहे तो आप नीड लगाएं या फिर आप नेसेसिटी लगाएं। और गाइस, अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो आप हैज लगाएंगे, अगर प्लूरल है तो हैव लगाएंगे। पजेसिव एडजेक्टिव का मतलब है my, our, your, his, her, their. और गाइस, अगर नाउन आएगा तो उसमें अपॉस्ट्रोफी एस लगाया जाएगा। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। तुम मेरी ज़रूरत बन गई हो, you have become my necessity, you have become my necessity. या फिर आप कह सकते हैं you have become my need, you have become my need. Now the next one is पढ़ाई हमारी ज़रूरत बन गई है, study has become our necessity, study has become our necessity. Now the next one is technology आजकल हमारी ज़रूरत बन गई है, technology has become our necessity these days, technology has become our necessity these days. Now the next one is अब वह मेरी ज़रूरत बन गई है, now she has become my necessity, now she has become my necessity. Now the last one is mobile आजकल हमारी ज़रूरत बन गई है, mobile has become our necessity nowadays, mobile has become our necessity nowadays. That's it friends, आज के वीडियो में बस इतना ही। तो आइए करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, दवाई उसकी ज़रूरत बन गई है। तो गाइस, इस सेंटेंस इंग्लिश क्या होगा आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing.